Hello and welcome to abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Niharika WALIA और मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ आज Accounting Principles. Accounting Principles की पिछली क्लास के अंदर हमने कुछ चीज़ों को कवर किया था। Let me give you a quick recap. चलो एक बार देखते हैं। हमने लास्ट क्लास में बात की थी अकाउंटिंग के प्रिंसिपल्स की, यानी अकाउंट्स के अंदर अकाउंट्स क्या होता है, चीज़ों को एक तरीके से रिकॉर्ड करना ताकि उन्हें एनालाइज किया जा सके, क्योंकि बिजनेस की हर बात तो याद रहती नहीं है। अब जब हर बात याद रहती नहीं है तो क्यों ना हम उसको सिंप्लीफाई करके चले। बस उसी चीज़ के लिए उन्होंने अकाउंटिंग को बनाया, लेकिन काम करने का तरीका बनाया, तो काम के अंदर क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वो भी बताया। जब उन्होंने अपने कुछ तरीकों को डिफाइन किया, उन्हें उन्होंने कह दिया Accounting Principles. सो Accounting Principles बने तो प्रिंसिपल्स को कुछ हिस्सों में बांटा गया। अकाउंटिंग में कुछ चीज़ों को बोला कि इनको हम नहीं बदलेंगे, ये सेम रहेंगी, हम इन्हें मानते नहीं कि वेरिएबल है। They called it accounting variable assumptions. फिर जो चीज़ें वो कहते हैं कि ये तो हमारे अकॉर्डिंग थ्योरी है, ये तो इंपॉर्टेंट थ्योरी है, उनके अकॉर्डिंग कुछ काम करने के तरीके कंसेप्ट उन्होंने फॉर्म किए, they called them accounting concepts. फिर अकाउंटिंग को रोकने वाली चीज़ें भी तो होती हैं, जो चीज़ें अकाउंटिंग को कहीं ना कहीं रोके उन्हें उन्होंने बोल दिया accounting constraints. Next is accounting standards which they formed. अब स्टैंडर्ड्स जब उन्होंने बनाए वो रूल्स के तौर पर बनकर आए। हमने लास्ट क्लास में अकाउंटिंग अजम्पशंस और अकाउंटिंग कंसेप्ट्स को खत्म किया था। So let's move forward and understand the next point. But before I move forward, हमने खत्म कर लिया था ये यानी अकाउंटिंग अजम्पशंस को। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमने किया था अकाउंटिंग के कॉन्सेप्ट्स को, और आज मैं आपको करवा रही हूँ इसका अगला area that is called accounting की कंस्ट्रेंट्स। कंस्ट्रेंट्स क्यों? मतलब हम अकाउंटिंग के जब हम बात करते हैं, अकाउंटिंग कुछ एक लिमिटेशंस भी हैं। नंबर वन, आप जब आप अकाउंटिंग की बात करते हैं, आपके पास सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि ये प्रूडेंस। प्रूडेंस के लिए दूसरा टर्म जो इस्तेमाल किया जाता है इट इज कॉल्ड कंजर्वेटिज्म। ये कहते हैं कि देखिए, अगर आपके पास एक फ्यूचर में आने वाले समय में कोई लॉस है तो उसकी तैयारी आज कर लीजिए। सो, ये कहते हैं anticipate all the losses but not profits. आने वाले समय में प्रॉफिट आ रहा है तो आ लेने दो, आ जाएगा फिर रिकॉर्ड कर लेंगे। लेकिन अगर आपके पास लॉसेज हैं तो आज अभी इसी समय रिकॉर्ड कर लो कि फ्यूचर में मेरे पास लॉस आ सकते हैं। So I can face a loss in the upcoming timing, तो इट इज बेटर कि मैं आज ही उसके लिए तैयारी करके चलूँ। इन्होंने बोल दिया उसे द कंसेप्ट ऑफ प्रूडेंस, और उसका दूसरा नाम है कंजर्वेटिज्म। प्रॉफिट्स को रिकॉर्ड नहीं करना, आने वाले समय जब प्रॉफिट आएगा तब बात करेंगे, लेकिन लॉसेस को आज और अभी रिकॉर्ड कर लिया जाए। देन मटीरियलिटी, फुल डिस्क्लोजर ने क्या कहा था, सब कुछ बताओ, एक एक चीज बताओ, क्या हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन में, क्या नहीं हो रहा। मटीरियलिटी ने बोला जब भी आप अकाउंट्स की बुक्स बनाते हैं, जो भी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी कोई पर्टिकुलर पर्सन आपकी ऑर्गेनाइजेशन में इन्वेस्ट करना चाहेगा तो ये पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन तो उसको जाननी ही जाननी है। This is very very important for him to note down.
तो उस तरह की इंफॉर्मेशन को उन्होंने बोल दिया मटीरियलिटी, यानी जो भी इंफॉर्मेशन अगर डिस्क्लोज ना की जाए या की जाए तो उससे हमारी डिसीजन मेकिंग पर इम्पैक्ट रहता है, तो आपको उनको बताना रिक्वायर्ड रहेगा। They call it materiality. Only disclose the information which is material, because if you disclose everything then it will not be a good way ना। अगर मैं आपको पूरा का पूरा, अच्छा हम नोट्स और बुक में क्या फ़र्क बोलते हैं, जब हम पूरी बुक पढ़ते हैं उसमें बहुत कुछ लिखा होता है, लेकिन जब हम अपने नोट्स बनाते हैं तो हम पूरा रेलिवेंट करके बनाते हैं, right. Now that is something which we can call materiality and the difference between full disclosure. अब ये एक पॉइंट है जो अकाउंटिंग कंस्ट्रेंट का बड़ा ध्यान से करने वाला है, वो है कॉस्ट बेनिफिट। यानी आप ये देखिए कि अगर आप अकाउंट्स बनाते हैं तो आपकी अकाउंट्स बनाने की कॉस्टिंग भी तो बढ़ती है, जब आप पूरी मेंटेन करते हैं उनका भी तो खर्चा है। तो आपका फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम बात करते हैं तो आपका कॉस्ट, जो भी आपका खर्चा आया आपने उसको नोट किया। अगर आपकी बिजनेस के अंदर नोटिंग ही इतनी महंगी पड़ जाती है कि उतनी यूटिलिटी नहीं है जिन पर्टिकुलर यूजर्स ने उसका इस्तेमाल करना है, तो क्या फ़ायदा। तो हमें ये देखना है कि जो हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग कर रहे हैं, जो हम उसको नोट डाउन कर रहे हैं चीज़ों को, उनका जो खर्चा पड़ रहा है वो उसके बेनिफिट भी दे रहा है कि नहीं दे रहा। अगर उसका कोई बेनिफिट ही नहीं आ रहा या बेनिफिट कम आ रहा है, आपकी कॉस्टिंग ज़्यादा पड़ रही है, then what kind of accounting are we doing exactly. Now that's what this particular term says, that your cost should not be more than the benefit in terms of financial accounting. अगला आ जाता है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी मतलब आप जो भी चीज कर रहे हैं वो वैसे ही करते रहे। अब कंसिस्टेंसी ये नहीं कहता कि आप मेथड ए यूज कर रहे हो तो मेथड ए ही कंटिन्यू करो, you can not use anything else. कहते नहीं, ऐसा नहीं होगा। मेथड बी इस्तेमाल कर रहे हो कोई बात नहीं, आपने मेथड ही बदला है, आपने कोई पाप तो नहीं किया। वो कहते हैं it was the need of the hour, हमको जरूरत थी तभी हमने मेथड बदला, वरना हम नहीं बदलते। कहते हैं आपने बदला है ना, मैंने कहा हाँ जी बदला है। तो कहते हैं if you switch from method A to method B it's fine, but bar bar method B से मेथड सी पे मत चल जाना, मेथड ए पर वापस मत आना। एक पर्टिकुलर मेथड से अगर आपने दूसरे मेथड में चेंज किया भी है, then be consistent with your change, because it can impact your working. Because जिस साल आपने मेथड ए से मेथड बी पे शिफ्ट किया होगा, तो अगर मैं मेथड बी की तरफ शिफ्ट भी कर जाऊं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अनटिल और अनलेस मैं मेथड बी की तरफ जो शिफ्ट किया है वो कंसिस्टेंटली चलता रहे। यानी अगर मैं मेथड बी में शिफ्ट कर गई हूँ तो आ, आज भी, कल भी, आने वाले समय में भी मैं मेथड बी का इस्तेमाल कंटिन्यू कर लूँ। इस तरीके से डिफाइन किया जाता है अकाउंटिंग कंस्ट्रेंट्स को। These are, अगर हम अलग अलग बुक्स के अंदर इनको अलग अलग वे से डिफाइन किया गया, कुछ को अजम्पशंस बोला गया, कुछ को प्रिंसिपल्स बोला गया, किसी को कंस्ट्रेंट कन्वेंशंस भी बोला गया। इसके अंदर एक और टर्म हम ऐड कर सकते हैं, वो आपको पता होनी ज़रूरत है, that is called conventions. Conventions का मतलब होता है अकाउंटिंग कन्वेंशंस को भी हम डिफाइन करते हैं। मतलब जैसे हमने ये चार तरीके किए हैं, कंसेप्ट्स आपके पास यही रहते हैं, बट इनमें एक और पर्टिकुलर, अ, नाम जुड़ जाता है जिन्हें बोलते हैं अकाउंटिंग कन्वेंशंस। यानी ये तो चलन है मार्केट का, हर मार्केट ऐसे चलती है तो हम भी ऐसे ही चलेंगे। That's what they call the accounting conventions. So वहाँ पर आपको इन्हीं प्रिंसिपल्स में से कुछ मिल जाते हैं। सो, इस तरीके से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट वे से अकाउंटिंग को देखते हैं। Accounting Principles को हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं? अकाउंटिंग कंस्ट्रेंट्स, यानी जो उसके लिए कहीं ना कहीं लिमिटेशन के तौर पे काम करती हैं। अकाउंटिंग, अच्छा, प्रूडेंस कैसे अकाउंटिंग कंस्ट्रेंट हुआ फिर? प्रूडेंस क्योंकि कहता है आने वाली चीज़ को हम प्रॉफिट में नोट नहीं करते, लेकिन देखिए लॉसेस में नोट कर लेते हैं। लेकिन अगर हम, अ, बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से बोले तो बोलेगा कि देखो आने वाले समय प्रॉफिट आने वाला होगा तो पार्टी में बाद में कर सकता हूँ, लेकिन अगर कल को पैसे देने होंगे तो मेरी जेब में पैसा भी तो होना चाहिए ना। That's what the prudence is. तो ये कुछ एक टॉपिक्स आ गए जो अपने लिए इंपॉर्टेंट हो गए। हमने क्या क्या किए? अकाउंटिंग अजम्पशंस की, फिर अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स किए, फिर हमने अकाउंटिंग कंस्ट्रेंट्स किए, आखिरी रह गए अकाउंटिंग के स्टैंडर्ड्स। अकाउंट्स के अंदर काम करने का मतलब वो कहते हैं ये रूल्स है, ऐसे ही नोटिंग होगी, ऐसे ही हमारा काम चलेगा। अगर आप कैश की बात कर रहे हो तो कैश फ्लो स्टेटमेंट बना लो, आपके हर चीज़ को डिस्क्लोज करोगे, स्टॉक आया स्टॉक की वैल्यू करो, आपने किसी को पैसे देने, किससे पैसे लेने, कोई एसेट की वैल्यू करनी है, कहते हैं मैं बताऊंगा कैसे करनी है। ये सब चीज़ें बताई गई किसके अंदर, ये सब चीज़ें डिटेल में बताई गई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के अंदर। इंडिया के अंदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स इशू करने वाली बॉडी है ICAI, Institute of Chartered Accountant of India. उन्होंने इसको, this was formed in 1949 and then they gave up, uh, the various accounting standards which went up to 32, लेकिन उनको मर्ज करके कुछ मर्ज किए गए, कुछ खत्म किए गए। सो देन उनके अराउंड 29 कहा जाता है कि बन गए थे फाइनल में। बट उसके बिल्कुल बाद क्या हुआ कि, आ, हमारे कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लेवल से दिक्कत आने लगी। इंटरनेशनल लेवल पर चलते थे IFRS और इंडिया की बहुत सी MNCs बाहर भी काम कर रही हैं। तो इंडिया की जो MNCs हैं, मतलब जो इंडिया में बनी है कंपनीज, वो बाहर भी काम करती है और बाहर की कंपनी इंडिया में भी काम करती है। वो कहते हैं कि पूरे कंट्री, पूरे वर्ल्ड में हम अलग चल रहे हैं और इंडिया के अंदर हमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो करने पड़ते हैं। आप एक बीच का रास्ता क्यों नहीं निकाल लेते कि आप भी थोड़ा सा इंटरनेशनल लेवल चीज़ों को फॉलो कर लो। तो इंडिया ने एक बीच का रास्ता निकाला जिसे उन्होंने बोल दिया इंड एस। तो इस तरीके से हमारे कंट्री में फॉलो होते थे एएस और उस तरीके से आया हमारे कंट्री में इंड एएस और IFRS इंटरनेशनल लेवल पर चलने वाले रिपोर्टिंग के स्टैंडर्ड्स को कहा जाता है। सो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बने। From the SEBI point of view आपको सारे एएस नहीं करने हैं, देयर आर स्पेसिफिक एएस जो आपको कवर करके चलने हैं from the point of view of SEBI grade A examination. So वो पर्टिकुलर एरियाज को ही कवर करना है, यानी डेप्रिसिएशन का हो गया और दो तीन और चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो आपको कवर करनी है, बट ये नहीं कि सब कुछ करना है आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में से, ठीक है। उसमें आपको कैश फ्लो का भी मिलेगा और डेप्रिसिएशन का भी मिलेगा।
और प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का भी मिलेगा। ठीक है, तो ये कुछ एक है जो आपको अच्छे से करने हैं। रेस्ट जब हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की डेफिनेशन देखते हैं, ये रिटर्न पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि expert body accounting standard board ने बनाए होते हैं। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड यानी एएसबी, इनकी तरफ से ये सब बनते हैं और इनके पास अपनी स्पेसिफिक सजेस्टिंग कमिटीज़ भी होती हैं जो मदद करते हैं कि क्या हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाएं। और इन सब की डिटेल्स आपको आईसीएआई ही प्रोवाइड करवाता है कि अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस में क्या रिकॉर्ड करना है, क्या नहीं करना है, उनको रिकॉग्नाइज कब करना है, मेजर कब करना है, उनकी प्रेजेंटेशन क्या रहेगी और उनका अल्टीमेट डिस्क्लोजर किस तरह का रहेगा। So this is where you look forward to the entire area of accounting in terms of a brain mapping. क्या क्या करने वाला होता है अकाउंटिंग के अंदर, ये इस दो क्लासेस के अंदर मैंने कवर करने की कोशिश की है। अगर आपको आज की क्लास बेनिफिशियल लगी तो और पिछली मिस की थी then kindly go ahead and review it again. And at the same time इन सब क्लासेस के साथ में आपको पीडीएफ्स भी मिल जाती है। For that you can go to our portal, यानी हमारे पोर्टल की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर अवेलेबल है। सो आप वहाँ से जाकर हमारी इस डिटेल को रिव्यू कर सकते हैं and you can check out our portal where you can get not only some material which is paid, लेकिन उस साथ में आपको फ्री मटेरियल में भी काफ़ी चीज़ें अवेलेबल हैं for SEBI Grade A. So go ahead and check it out guys. Thank you.